हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के Assignment Relatedelated All Doubts के बारे में बात करने वाले हैं। जो भी स्टूडेंट्स IGNOU में पढ़ते हैं, आप सभी को पता होगा कि IGNOU के अंदर में असाइनमेंट बनाना एक कंपलसरी प्रोसेस होता है। असाइनमेंट बनाते हो उसके नंबर आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं, फिर आप जब Exam देते हो तो वो नंबर उसमें ऐड होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से असाइनमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है IGNOU के अंदर में। और असाइनमेंट के बनाते समय अक्सर हमें कुछ डाउट्स आते हैं। ठीक है, तो मेरे भी कुछ डाउट आए थे जब मैं अपना असाइनमेंट बना रहा था, क्योंकि मैं भी खुद IGNOU का स्टूडेंट रहा हूँ, Ma History का स्टूडेंट रहा हूँ। तो मेरे किस तरह के डाउट थे, ठीक है, कौन-कौन से क्वेश्चंस मेरे मन में आ रहे थे और मैंने किस तरह से सॉल्व किया, वो मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और साथ-साथ एज अ टीचर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ Ma History, तो मेरा क्या ओपिनियन है वो भी मैं आपको बताऊँगा इन सभी डाउट्स के ऊपर में। ठीक है, समझ में आता है आपको? दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि अक्सर हमें इस तरह की प्रॉब्लम फेस करते हैं और हम, अ, ढूंढते हैं कि कहाँ पे क्या चीज़ है, और यूट्यूब पे आपको हज़ारों वीडियो मिल जाएगी, but as a student perspective क्या चीज़ें रियल है, क्या करना चाहिए, वो कोई नहीं बताता है। ठीक है, तो चलिए हम उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, और आपके लिए अगर ये वीडियो वैल्यूबल है तो सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट करके हमारी टीम को अप्रिशिएट जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, असाइनमेंट है, सबसे पहले तो कई सारे बच्चे पूछ रहे होंगे कि असाइनमेंट डाउनलोड कैसे करना है। तो असाइनमेंट डाउनलोड करने के लिए IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना है, वहाँ पे स्टूडेंट सेक्शन आता है अलग से ही। ठीक है, स्टूडेंट सेक्शन के अंदर में जाना है, वहाँ पे आपको असाइनमेंट दिख जाएगा। असाइनमेंट दिख गया, वहाँ से आप डाउनलोड कर लो। और डाउनलोड करते समय आपको ये याद रखना है कि आपका सेशन कौन सा है। IGNOU के अंदर में एक साल में दो सेशन चलते हैं। दो सेशन कौन से? तो जून सेशन और दिसंबर सेशन। तो अगर आपका दिसंबर सेशन है तो दिसंबर सेशन में ईयर कौन सा चल रहा है, क्योंकि ऑल ईयर के वहाँ पे एक बार में आते हैं। ठीक है, तो ईयर आपका 21 है तो 21 का डाउनलोड कर लो, 22 है तो 22 का डाउनलोड कर लो, 22 23 है, मतलब जो भी है उस हिसाब से अपना देख कर एडमिट कार्ड में, ठीक है, फिर वो आप डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद आपका असाइनमेंट किस तरह से बनाना है, आगे का प्रोसेस क्या है, उसके बारे में इस वीडियो के देखो और आपको समझ में आ जाएगा। देखो, सबसे पहले क्या होता है कि जैसे ही आप असाइनमेंट बना लेते हो, ठीक है, डाउनलोड कर लेते हो, तो उसको हमने करने का जो पूरा प्रोसेस है उसको मैंने तीन पार्ट में बांटा है। आपने, अ, वर्ब पढ़ा होगा, ठीक है, जब, अ, इंग्लिश में पढ़ते हैं do did done, ठीक है, जब वर्ब की फॉर्म होती है ना do did done, तो इसी तरह से मैंने इसको असाइनमेंट के पूरे प्रोसेस को तीन पार्ट में बांटा। पहला होता है डू, करना, हमें करना क्या क्या है, हम क्या क्या कर सकते हैं, पहला चीज, ठीक है, डू। दूसरा आ जाता है डिड, जो हमने किया, हमने क्या क्या किया, डन, कैसे कंप्लीट हुआ, लास्ट प्रोसेस क्या था, इसके बारे में बात करेंगे। तीन पार्ट में बांट कर हमने पूरा असाइनमेंट कंप्लीट करने वाले हैं। देखो, IGNOU में Admission लेते ही आपके पास बहुत सारे फेक मैसेज आते हैं, बहुत सारे रियल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो IGNOU के लिए वर्क करते हैं या फिर IGNOU से IGNOU का काम करते हैं। IGNOU का काम मतलब क्या, IGNOU से रिलेटेड वर्क करते हैं। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, IGNOU का पढ़ा रहा हूँ, तो मैं भी एक IGNOU से रिलेटेड ही वर्क कर रहा हूँ। तो जो इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो क्या करती हैं, पहला पॉइंट में आ जाता है असाइनमेंट खरीदो और जमा करो। तो वो उनके पास ना लिखा हुआ रिटर्न में हैंडमेड असाइनमेंट्स होते हैं, आप उन्हें कुछ पैसे में खरीद लो और खरीदने के बाद सेम टू सेम वही ले जाकर जमा कर दो, बस अपना आगे का आईडी कार्ड वार्ड जो भी लगाना होता है ना वो लगाकर जमा कर दो। पहला प्रोसेस तो ये हो गया इजी। हमने पैसे खर्च किए, भाई उसने बोला 400 का है तो 400 रुपये का है, तो हमने दिया उसे 400 रुपये, उसने पूरा लिखा हुआ blue pen, white, white pen, red pen जो भी था जिस तरह से भी उसने लिखा हुआ हमें दे दिया। देने के बाद हमने उसको ले गए, जमा कर दिए। तो इसमें सिर्फ हमें पैसे खर्च हुए और कुछ नहीं हुआ, ठीक है। पूरा लिखा हुआ पेज जैसा लगाना था, क्या लगाना था, कौन सा ढूंढना था, कहाँ से ढूंढना था, सब कुछ उसका, ठीक है। ये हो गया एक पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिख जाता है आपका, जो मेरे हिसाब से है, खरीदो और जमा, खरीदो और जमा करो, खरीदो लिखो और जमा करो। यहाँ पे खरीदो लिखो जमा करो का मतलब क्या कि आपने असाइनमेंट खरीदा, असाइनमेंट का रेट 400 था पहले, अब उसने रेट क्या कर दिया, मान लो 300 कर दिया, तो उसने आपको पीडीएफ फॉर्म में भेज दिया, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म में भेज दिया आपको असाइनमेंट, और असाइनमेंट पीडीएफ फॉर्म में भेजा तो आपने उसको लिखा, ठीक है, फिर जमा किया। यहाँ पे तीन स्टेप हो गया, पहले वाले में था खरीदा और जमा किया, दूसरे वाले में यहाँ पे तीन स्टेप आया, खरीदा फिर लिखा फिर जमा किया, ठीक है, तो पीडीएफ फॉर्म में भेज दिया। या फिर उसने क्या किया, जो कंप्यूटराइज फॉर्म होता है ना, जिस तरह से स्क्रीन पे आपके शो हो रहा है, ठीक है, तो इस तरह से लिखा हुआ भेज दिया उसने आपको, सिस्टम से टाइपिंग वाली भेज दी उसने। तो टाइपिंग वाली तो आप जमा नहीं कर सकते ना डायरेक्ट, तो उसके लिए आप क्या किया, आपने लिखा, ठीक है, फिर जमा किया, खरीदा पहले, फिर लिखा, फिर जमा किया, ये तीन स्टेप में आ गया। और तीसरा पॉइंट जो हमारा आता है करने का, कि असाइनमेंट अपना डाउनलोड करो, ठीक है, अपने आप लिखो, खोजो आंसर और लिखो, ठीक है, और लास्ट में ले जाकर जमा करो। जब हम डिड वाला बात करेंगे ना, तब डिड के अंदर में देखेंगे जमा कैसे करना है, ठीक है। तो ये तीन प्रोसेस हो जाता है पहले करने के। और जब हम असाइनमेंट करने के बारे में सोच भी रहे होते हैं ना, तो ये तीनों चीज़ें हमारे माइंड में ख्याल आता है, क्योंकि आपके आसपास के जो दोस्त हैं वो अक्सर बोलते हैं भाई ऐसा कर लेते हैं, ये कर लेते हैं, ये ऑप्शन है, वो ऑप्शन है, ठीक है। तो ये मैंने तीन ऑप्शन बताए, आपको करना क्या है वो लास्ट में बताऊंगा कि मेरा ओपिनियन क्या है, ठीक है। चलिए अब अगले हम अगले चीज़ के ऊपर जाते हैं, डिड के ऊपर में। डिड में यहाँ पे जो नॉर्मली कॉमन डाउट्स होते हैं, ठीक है, कॉमन डाउट क्या होते हैं कि भाई कौन सा पेज लूँ। ये डाउट इतनी बार मैंने बताया ना बच्चों को, इतनी बार ना, कि अब पेज भी मुझसे बोलता है कि सर मैं मैं बताऊं मैं बताऊं, ऐसा फील होता है। तो पेज कौन सा लूँ, तो पेज क्या होता है दोस्तों, देखो कई बार बच्चे फ़ोन करके पूछते हैं कि सर प्रैक्टिकल वाला पेज ले लूँ क्या। प्रैक्टिकल वाला पेज कौन सा, जिसमें एक साइड तो लाइन होती है दूसरी साइड ब्लैंक होती है। तो प्रैक्टिकल वाला पेज भी बहुत अच्छा है, बट आप मुझे ये बताओ, आपके कहीं भी इसमें ड्राइंग बनाने के लिए आएगा क्या, कहीं भी कोई ग्राफ बनाने के लिए आएगा क्या? Ma History पढ़ रहे हो ना, उसमें नहीं है कहीं भी, ठीक है। मैप वैप अगर होता बनाने के लिए ना, मैप वैप अगर कहीं है तब उस जगह पे आप प्रैक्टिकल वाले पेज का यूज़ कर पाओगे, ठीक है, बट अदरवाइज वहाँ पे नहीं है कोई ज़रूरत प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल वाले पेज की। आप नॉर्मली दुकान पे जाना है, दुकान वाले को बोलना है भैया ए फोर साइज़ का पेज दे दे, कौन सा पेज दे दे, तो डबल लाइन वाली पेज दे दे, दोनों साइड में लाइन हो, जिससे आपका पेज बचे, पैसे बचे और आराम से कर सको, ठीक है।
तो इस तरीके से यहाँ पे पेज कौन सा ले सकते हो आप, डबल साइड लाइन वाला पेज ले सकते हो। अगर आप उसमें कंफर्टेबल नहीं हो तो फिर तो भैया मैं कुछ कह नहीं सकता, आप ए फोर ले लो, दोनों ठीक है, समझ में आता है। उसमें कोई IGNOU ने बाउंडेशन नहीं लगा रखा कि अगर आप प्रैक्टिकल वाला पेज लगाओगे तो मैं आपको नंबर नहीं दूंगा, अगर आप डबल लाइन वाला पेज लगाओगे तो मैं आपको नंबर नहीं दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो, जो मेरे हिसाब से कंफर्टेबल था, जो मैंने मेरा जो व्यू मान रहा था उसको मैं बताता हूँ। यहाँ पे एज अ टीचर मैंने बताया कि आपके अंदर में ये था नहीं, तो यहाँ पे ये कर सकते हो। दूसरा यहाँ पे आ जाता है कि मुझे एक असाइनमेंट में किस तरह से सॉल्व करना होता है। तो एक असाइनमेंट के अंदर में जिस तरह आपका क्वेश्चन पेपर आता है ना, तो एक असाइनमेंट में टोटल दस क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। दस क्वेश्चन को में से आपको पांच करने होते हैं और पूरा दस क्वेश्चन ना दो पार्टों में बटा होता है, ठीक है। और पांच क्वेश्चन करने होते हैं, तो अगर आप मान लो फर्स्ट पार्ट में से तीन क्वेश्चन कर रहे हो तो सेकंड पार्ट में से दो क्वेश्चन करना पड़ेगा, फर्स्ट पार्ट में से दो कर रहे हो तो सेकंड पार्ट में से तीन करना पड़ेगा। इस तरीके से पूरा प्रोसेस चलता है, ठीक है, समझ में आता है। और टोटल मिलाकर पांच क्वेश्चन के नंबर आपको मिलते हैं और एक क्वेश्चन का जो नंबर होता है ऑलमोस्ट बीस नंबर का एक क्वेश्चन आपका बनता है। अब यहाँ पे पूछते हैं बच्चे कि सर बीस नंबर का क्वेश्चन है तो हम कितने पेज में करें, एक क्वेश्चन कितने पेज में करें, ठीक है। तो ये डिपेंड नहीं करता। आपने अगर मेरी क्वेश्चंस वाली वीडियो देखी होगी, जो मैंने लास्ट फाइव इयर्स के क्वेश्चंस करवाए हैं, अगर आपने उसकी वीडियो देखी होगी तो यहाँ पे ये डिपेंड नहीं करता कि कितने पेज में आप लिखोगे। यहाँ पे हमेशा कहा जाता है IGNOU के अंदर में, इवन Ma History का पहला ही क्वेश्चन पेपर के अंदर में पहला ही लाइन ये होता है कि 500 वर्ड के अंदर में आपको एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है। अब बच्चों के मन में ये होता है ना शुरू से कि यार कम से कम सात से आठ पेज तो भरोगे ना, बीस बीस नंबर के क्वेश्चन के लिए सात से आठ पेज तो भरोगे, हिस्ट्री का Exam दे रहे हो कम से कम दस पेज तो भरना पड़ेगा। पेज भरने से नंबर नहीं मिलता है, आप ये माइंड से अपने निकाल दो कि पेज भरने से आपको नंबर मिलेगा, पेज भरने से नंबर नहीं मिलता है, ठीक है। आप अगर पॉइंट्स में अच्छे से एक्सप्लेन करके वर्ड टू वर्ड लिखोगे, जो पूछा गया है वो लिखोगे, तब नंबर मिलेंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पेज भरने से नंबर नहीं मिलेगा, आपको कितने में लिखना है तो 500 वर्ड में नंबर वो आंसर लिखना है। 500 वर्ड में लिखा नंबर बहुत अच्छा मिलने वाला है आपको, नहीं लिखा नहीं मिलेगा, ठीक है। तीसरा यहाँ पे पॉइंट आ जाता है, भैया हम करें कहाँ से। अब बहुत सारे बच्चे जैसे ना असाइनमेंट आ जाता है, उनकी बुक नहीं आती आई होती है IGNOU की, अब बोलते हैं यार IGNOU की बुक नहीं आई है कैसे करूँ, या फिर बहुत सारे बच्चे IGNOU की बुक लेते नहीं है। तो मैंने कुछ समय पहले एक वीडियो बनाया था, ठीक है, जिसके अंदर मैंने आपको सिखाया था कि how to download IGNOU supporting materials जो होती हैं, आपकी बुक्स होती हैं, उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको आता है तो डाउनलोड कर लो, नहीं तो यूट्यूब पे सर्च करो, हज़ारों वीडियोस डली हुई हैं IGNOU की बुक डाउनलोड करने के प्रोसेस के ऊपर, आप वहाँ से डाउनलोड कर लो। ठीक ऐसे ही जिस तरह से आपने असाइनमेंट डाउनलोड किया ना, वहीं पर बुक डाउनलोड करने का भी ऑप्शन आता है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लो, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद, ठीक है, डाउनलोड करने के बाद आप उसकी हेल्प से कर लो, पर डाउनलोड करते हो तो आपको पीडीएफ फॉर्म में आता है और पीडीएफ फॉर्म से पढ़ पाना बहुत बार मुश्किल हो जाता है, ठीक है, दिक्कत होता है ढूंढ के करना। और अगर आप बुक से करते हो ना, तो बुक से करते समय एक दिक्कत क्या आती है कि आपको ढूंढना पड़ता है। अब आपकी बुक बहुत ज़्यादा लेंथी है, बहुत मोटी है, ठीक है, तो लेंथी होने के कारण से क्या होता है, आप उसमें से एक एक क्वेश्चन करोगे ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो दूसरा ऑप्शन और बेटर ऑप्शन हो जाता है कि कुछ आप बाहर से, ठीक है, बाहर से प्राइवेट कंपनी के सपोर्टिंग मटेरियल्स खरीद लो। कौन कौन से आते हैं प्राइवेट कंपनी के ऑप्शन क्या क्या हैं आपके पास? तो जो सबसे ज़्यादा बिकता है IGNOU के अंदर में वो नीरज पब्लिकेशंस की बुक बिकती है। दूसरा जो ऑप्शन आता है वो गुली बाबा का आता है, ठीक है, गुली बाबा और नीरज पब्लिकेशंस, तो दोनों बुकें अच्छी होती हैं, बट जो ज़्यादा चलती हैं बुकें वो नीरज पब्लिकेशंस की होती हैं, ठीक है, नीरज पब्लिकेशंस की होती है। नॉर्मल रेट होता है, आप उसको परचेस कर सकते हो अगर आप Ma History के स्टूडेंट हो तो। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है नीरज पब्लिकेशंस के बुक्स का, ठीक है, M A history M H I zero, मतलब जो Ma History का फर्स्ट ईयर का जो भी चारों बुक है ना उसका कॉम्बो लिंक है, आप वहाँ से जाके खरीद कर सकते हो, ठीक है, आपको वहाँ से हेल्प मिलेगा और वहाँ से आप जाके खरीद सकते हो। उस बुक से आपको हेल्प मिलेगी क्या कि आपके असाइनमेंट करते समय क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे, ठीक है, फ्रंट में ही आपको स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा हेल्प मिलेगा स्टडी के लिए भी, आगे के लिए भी, और असाइनमेंट में भी आप उसके लिए मदद ले सकते हो। अब यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन ये भी बनता है, एक यहाँ पे चौथा क्वेश्चन ये भी बनता है जो मैं लिखा नहीं हूँ, पर चौथा पॉइंट बनता है, क्या मैं कॉपी कर सकता हूँ? कॉपी करने का मतलब क्या कि जो उसमें लिखा हुआ था नीरज पब्लिकेशन वाली बुक में वो मैं सेम लिख दूंगा तो टीचर को कुछ लगेगा नहीं। बिल्कुल लगता है यार, टीचर में जब चेक कर रहे होते हैं, इवन मैं खुद जब पढ़ा रहा होता हूँ और मेरे स्टूडेंट क्या करते हैं, मैं उनको क्वेश्चन दिया घर से करके लाने के लिए, एग्जाम लिया, वो कई बार क्या करते हैं, वो पूरा पूरा रट के आते हैं और पूरा पूरा छाप देते हैं। मुझे बड़ा अजीब लगता है कि यार ऐसे कैसे कर रहे हो। तो हमेशा क्या होता है कि आप अपने वर्ड्स में लिखने की कोशिश करो, क्योंकि आप एमए की स्टूडेंट हो, ठीक है, जैसे ही एमए कंप्लीट होगा ना तो आपके नाम के आगे लग जाएगा मास्टर ऑफ हिस्ट्री। जैसे मान लो किसी का नाम रानी है तो रानी मास्टर ऑफ हिस्ट्री, किसी का नाम रूबी है तो रूबी मास्टर ऑफ हिस्ट्री, जैसे मैं हूँ विश्वजीत तो विश्वजीत मास्टर ऑफ हिस्ट्री। आपके घर पे कोई लड़की वाला भी आएगा ना, ठीक है, तो वो ये बोलेगा देखो विश्वजीत है मास्टर ऑफ हिस्ट्री, लड़के ने क्या कर रखा है भैया, तो मास्टर ऑफ हिस्ट्री कर रखा है, मतलब उसमें मास्टर हो चुका है, उसका कोई तोड़ नहीं है, समझ में आ रहे हो? तो ये चीज़ें होता है। तो यहाँ पे तो बुक की भी जरूरत नहीं पड़नी होती है, बुक से ही आप जो मिलता है ना सपोर्टिंग मटेरियल IGNOU से, उसी से हो जाना चाहिए। नीरज पब्लिकेशन बाहर की इनकी ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए। बट अभी हमारा जो बेस है उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है बच्चों का, तो पढ़ता है और कोई दिक्कत नहीं है, उसमें हम कर सकते हैं। बट थोड़ा सा आपको खुद भी अवेयर रहना होता है कि क्या हम यूज़ कर रहे हैं, किस तरह से यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा सा वर्ड्स चेंज करो, ठीक है, थोड़ा सा अलग अपने वे में लिखो और खुद लिखो, मज़ा आता है। आते हैं लास्ट वाले डन पे। हमारा असाइनमेंट मान लो बन गया भैया, बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया, डन करना है, अब एकदम ख़त्म करना है। अब डन करने का क्या प्रोसेस बनता है, ठीक है, डन करने का प्रोसेस क्या बनता है, सबसे पहले आता है फ्रंट पेज। भैया फ्रंट पेज कहाँ से लाएं? फ्रंट पेज होता क्या है, ऐसा पेज, फर्स्ट पेज मतलब ऐसा पेज जिसमें आपका नाम, ठीक है, roll number, email ID, enrolment number, आरसी सेंटर जो आपका रीजनल सेंटर है, स्टडी सेंटर है, उसके कोड वोड, उसका नाम, वो सब आ रहा हो, ठीक है। एक मतलब पहला पेज जो उस पर ना पूरे अच्छे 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 अक्षरों में लिखा हुआ हो, ठीक है, तो उसको आपको लगाना होता है। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर कहाँ मिलेगा, तो यार बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं, ठीक है, वो बना के रख रखे हैं। तो मैं यहाँ पे यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं यहाँ पे आपको पढ़ा रहा हूँ तो एज अ टीचर, तो यहाँ पे मैंने तो नहीं रख रखा है, पर वहाँ पे आप जाओगे तो उनके पास मिल जाएगा। इवन गूगल पे डालोगे ना, ठीक है, IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू भी डाला हुआ है, तो गूगल पे डालोगे कि first page of assignment IGNOU, तो वहाँ पे आपको दिख जाएगा फ्रंट पेज, ठीक है। तो फ्रंट पेज आपको डाउनलोड करना है, उसको प्रिंट कर लेना है। अब कलर में करोगे, ब्लैक एंड व्हाइट में करोगे, उससे कोई लेना देना नहीं होता। आप जो नॉर्मली वो लिख दो। अगर वो भी नहीं मिल रहा है ना आपका, तो आपने बचपन से लेकर कितनी बार पता नहीं असाइनमेंट बनाया होगा स्कूल के अंदर में, ठीक है, प्रोजेक्ट बनाए होंगे, उसके अंदर में सेम लिखता हो, लिखते हो ना आप, कलर पेंसिल से यूज़ कर करके लिखते थे नाम, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, रोल नंबर, क्लास, ये ऐसे ऐसे कर करके लिखते थे, टीचर नेम, ये वो वो सिग्नेचर, ऐसा करके पूरा लिखते थे ना। हमारे टीचर पता नहीं क्या क्या उसमें लिखवाते थे, ठीक है, तो इस तरह से पूरा लिखते थे ना, वो सेम रिटर्न में भी लिख सकते हो। IGNOU वाला ही नहीं कहता भैया मुझे प्रिंट करके ही दो, वो तो आपके पास है तो कर दो, श्रद्धा है तो चढ़ाओ भाई, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फ्रंट पेज आपको गूगल पे मिल जाएगा। दूसरा आ जाता है कि आपका जब असाइनमेंट बना रहे हो ना, उसके अंदर में कुछ चीज़ें ऐड करनी होती है। ऐड करते समय आपको सबसे पहला तो हमें चाहिए होता है फ्रंट पेज, दूसरे बाद हमें चाहिए होता है आपका क्वेश्चन पेपर। जो आपने असाइनमेंट डाउनलोड किया ना, असाइनमेंट डाउनलोड किया तो असाइनमेंट का जो क्वेश्चन पेपर है, जैसे आप एम एच आई जीरो वन का कर रहे हो तो जीरो वन का आपको क्वेश्चन पेपर लेकर उसमें अटैच करना पड़ेगा, वो लेकर रखना पड़ेगा। और प्लस में आपका आईडी कार्ड, जो आपका IGNOU का आईडी कार्ड है, उसकी फोटोकॉपी आपको लगानी पड़ेगी हर असाइनमेंट के अंदर में। जैसे Ma History के टोटल चार सब्जेक्ट हैं, M H I zero one, M H I zero two, M H I zero four, M H I zero five, चारों के अंदर में, ठीक है, आपको अपना आईडी कार्ड लगाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे अब अगले आगे हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट का, क्या क्या चीज़ें होंगी और कैसे होंगी। तो देखो यहाँ पे टोटल मैंने इसको सीक्वेंस में लगा रखा है। सबसे पहले तो आपको एक फाइल लेनी है, फाइल लिया आपने, ठीक है, फाइल नॉर्मल फाइल चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आपको ज़्यादा पैसा खर्च करने की, नॉर्मल फाइल चल जाता है। IGNOU के अंदर में कोई वो नहीं होता कि अच्छा फाइल लगा तो अच्छे नंबर देंगे, ऐसा कुछ नहीं। आपने लिखा कितने वर्ड्स में है, किस तरह से लिखा है, क्या एक्सप्लेन किया, उसी के बेस पे नंबर मिलना होता है। फाइल लगानी है। दूसरी चीज़ क्या होता है, फ्रंट पेज, आपको फाइल प्लस में फ्रंट पेज ऐड करना है। तीसरा चीज़ आ जाता है यहाँ पे आईडी, ठीक है, आपने फाइल लगाया, फाइल के अंदर में पहला पेज आ गया फ्रंट पेज, दूसरा पेज हो गया आईडी, तीसरा पेज हो गया क्वेश्चन पेपर, और लास्ट यहाँ पे आ जाता है आपका असाइनमेंट, ठीक है। इस तरह से चार चीज़ ऐड करके या पांच चीज़ आप ऐड, आपका असाइनमेंट कंप्लीट हो जाता है। अब आ जाता है भैया असाइनमेंट तो कंप्लीट हो गया, अब सबमिट कैसे करें। तो सबमिट करने का दो ऑप्शन है, ऑनलाइन और ऑफलाइन, ठीक है। अब ये ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा ये मेरा कौन बताएगा, तो ये भैया मेरा रीजनल सेंटर, ठीक है, आपका जो आरसी है रीजनल सेंटर है या फिर स्टडी सेंटर है, वो आपको बताएगा, आपके पास मेल आएगा या आप उनसे कांटेक्ट करो कि सर मैं कैसे जमा करूँ। तो अगर वो बोलता है कि ऑनलाइन होना है तो ऑनलाइन आपको वो लिंक देंगे, ठीक है। आप उस पर जाके गूगल फॉर्म्स लिंक होते हैं, अलग अलग तरह के लिंक होते हैं, आप उस पर जाके पीडीएफ में अपना सारा बना कर रखो और उसको सबमिट कर दो, ठीक है। अगर वो कहते हैं ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, तो आपको बोला जाएगा कि भैया आप इस कॉलेज में इतने बजे आ जाओ, यहाँ पे आप जाके जमा कर दो। जो आपका स्टडी सेंटर होगा या जहाँ पे भी वो बोल रहे होंगे वहाँ पे जाके आपको जमा करना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक व्यू बात करते हैं जो टीचर पर्सपेक्टिव मेरा व्यू वर्क करता है, ठीक है। यहाँ पे बच्चों का कहना होता है कि सर अगर मैं असाइनमेंट, पहला यहाँ पे आ जाते हैं डू वाले पे, ठीक है। यहाँ पे बच्चों का कहना होता है कि अगर सर मैं असाइनमेंट डायरेक्ट खरीद के जमा कर दूँ तो क्या सही रहेगा। देखो जमा कर दोगे तो IGNOU के अंदर में कोई पूछताछ करने वाला आता नहीं कि भैया आपने लिखा है, आपकी बहन ने लिखा या आपके पड़ोसन ने लिखा, ठीक है, उससे कोई लेना देना नहीं होता उन्हें, आप कर दो कोई दिक्कत नहीं है। बट मेरा यहाँ पे एज अ टीचर क्या मानना होता है कि आप कर क्या रहे हो भैया, Ma History, आपके मम्मी पापा बोल रहे हैं कि हमारा लड़का क्या कर रहा है, मास्टर ऑफ आर्ट्स कर रहा है, ठीक है। मास्टर ऑफ आर्ट्स करने का मतलब आप किसी फील्ड के मास्टर बन जाते हो, ठीक है। गाँव में कहते हैं ना, जब किसी को कहते थे मास्टर साहब, तो मास्टर साहब कहने का मतलब उसे बहुत नॉलेज नॉलेज है और वो किसी भी चीज़ को बता सकता है, ठीक है। मास्टर साहब कहने का मतलब ही होता था। आप सेम उसी तरह से मास्टर ऑफ आर्ट्स बन जाओगे, मास्टर ऑफ हिस्ट्री बन जाओगे और आप वहाँ पे असाइनमेंट किसी और का जमा कर रहे हो तो इन फ्यूचर जब आप Exam देने जाओगे तो आपको उसमें मदद नहीं मिलने वाला है। अगर कोई पूछता भी है, अगर आप जॉब के लिए भी जाते हो तो आप उसमें प्रॉब्लम फेस करोगे। कैसे? अब देखो, असाइनमेंट जब जमा कर रहे हो आप, असाइनमेंट जब बनाते हो तो आप प्रॉब्लम फेस करते हो, प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो, पढ़ने का मौका मिलता है आपको, खुद चीज़ें छाँटते हो, ठीक है। तो वो उसमें आपको चीज़ें सीखने के लिए मिलती हैं, बहुत सारी चीज़ें रिवाइज होंगी, आपको सीखोगे, ठीक है, बेसिक मजबूत होगा आपका। पर अगर आपने डायरेक्ट लेकर कर दिया तो फिर आपको लास्ट ऑप्शन क्या बचेगा, पेपर वाले दिन, पेपर से दो दिन पहले पढ़ो और जाके Exam दो। दो दिन पढ़ने वाला तो फिर आप मास्टर ऑफ आर्ट्स सिर्फ डिग्री के लिए कर रहे हो और उसके बाद कुछ बचता नहीं ऑप्शन। एज ए ये टीचर मेरा व्यू है। दूसरा वाला भी और पहला वाले को मैं सीधा सीधा नकारता हूँ, ठीक है, कि असाइनमेंट खरीद लो और एक असाइनमेंट खरीद के जमा कर दो और दूसरा असाइनमेंट खरीद के लिख कर जमा कर दो, ये दोनों को मैं साफ साफ नकारता हूँ। जो ऐसा कर रहे हैं ना वो मतलब अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अपने मम्मी पापा को धोखा दे रहे हैं। सिंपल सी बात मैं ये कह सकता हूँ एज अ टीचर। और तीसरा वाला बेस्ट इसलिए हो जाता है क्योंकि जब आप इसको कर रहे होते हो ना, जब आप इसको असाइनमेंट लिखो और जमा करो, आप खुद ढूंढ रहे हो, उसको कर रहे हो, एंगेजमेंट बढ़ रही है, भले ही आप किसी भी फॉर्म तरीके से कर रहे हो, चाहे आपने नीरज पब्लिकेशंस की बुक से ही कर रहे हो ना, बट उसमें एक बेनिफिट ये है कि आप उसको पढ़ोगे करते समय, धीरे धीरे आप टाइम दोगे उस पर, तो आपका वो बेनिफिट होगा, ठीक है, समझ में आता है। तो वो आपको आगे दिखेगा, जब Exam करने जाओगे ना तब आपको आगे दिखेगा, हाँ अच्छा ये वाला क्वेश्चन तो यार मेरे असाइनमेंट में भी था, ठीक है। और कई बार क्या होता है असाइनमेंट के क्वेश्चन रिपीट होते हैं Exam के अंदर में, तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आपको अगर आप असाइनमेंट अपने आप करते हो तो। ये मेरा सजेशन है। बाकी ये तीन चीज़ें थी, अगर आपका कोई और भी डाउट हो, ठीक है, असाइनमेंट से रिलेटेड, तो आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक्स हैं नीचे में, वहाँ पे जाके Join कर सकते हो, वहाँ पे जाके मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, Telegram पे कर सकते हो, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे करके मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट और भी है, अगर आपको बुक खरीदनी हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है बुक्स का, तो आप वहाँ से जाके खरीद सकते हो। और जो भी आपके दोस्त हैं अगर वो भी खरीदना चाहते हैं तो वहाँ से आप उनको खरीदवा सकते हो, क्योंकि कई बार होता है आसपास में बुक्स अवेलेबल नहीं होती, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। तो friends thank you watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. Comment subscribe जरूर करना, ठीक है। आप सभी स्टूडेंट्स को एक दूसरे से शेयर करना है, ठीक है। Bye bye, take care, all the best.